नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल में। आ, थोड़ा सा लेट हो गया है, दस बज के तीस पी एम ये, ठीक है। तो जैसा मैंने निफ्टी बैंक निफ्टी का एनालिसिस किया था, उसमें आपसे कहा था कि मैं स्टॉक्स जो हैं जो मुझे अच्छे लगते हैं कल की डेट के लिए, यानी पाँच सितंबर के लिए मुझे जो स्टॉक्स पाँच ओब्लिक छः भी आप लगा लें, ये नेक्स्ट टू डेज़ जो इस वीक में बाकी हैं, Thursday oblique Friday के लिए जो स्टॉक्स अच्छे लगते हैं वो मैं आपके साथ ज़रा चर्चा कर लेता हूँ, डिस्कस कर लेता हूँ। उससे एक बार पहले एक बार Disclaimer ज़रूर देख लें, वो है इस प्रकार से, इसको ज़रूर देखिए, इसको ज़रूर पढ़िए, इसको ज़रूर समझिए, उसी के बाद आप मेरी वीडियो पे आगे बढ़िएगा। जो भी मैं स्टडी आपके साथ लर्निंग पर्पज़ से शेयर कर रहा हूँ वो बाई सेल रिकमेंडेशन कहीं से भी नहीं है दोस्तों। तो प्रॉफिट एंड लॉस जो भी आपका है वो आपका ही है, मेरा कहीं से भी उसमें कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले स्टॉक की तरफ चलते हैं, तीन चार स्टॉक हैं। H U L, Hindustan Unilever, ये आप सबने नाम सुना होगा। तो दोस्तों इसने दी है आज अपनी ये कंसोलिडेशन जो पूरा इसका चल रहा है, इनफैक्ट ये वाला इसकी हाईएस्ट क्लोजिंग दी है 2841 के ऊपर। तो एक तरीके से ये ब्रेकआउट है, ठीक है। और कल की डेट में बढ़िया कैंडल के साथ इसकी 2760 के आसपास से इसकी जो है शुरुआत हुई थी, वहाँ से इसने शुरुआत करी आज और एक क्लोजिंग हमें बढ़िया दी है 2841। तो यहाँ से जो इसका टारगेट निकल के आता है, बस आपको एक चीज़ क्या ध्यान में रखनी है, देखिए इसी प्रकार का कुछ ब्रेकआउट इंडस टावर में ने भी दिया था पर वो फेल हो गया था, ठीक है। तो ये ब्रेकआउट जो आया है ये चार्ट पे एग्जीक्यूट रहेगा कि नहीं रहेगा नेक्स्ट डे के लिए, आपने ये चीज़ इंश्योर करनी है। ये 2820 ये नंबर नोट कर लीजिए आप एच यू एल में, इस नंबर के ऊपर रहना चाहिए। तो एक तरीके से ये आपका एसएल हो गया, ठीक है, ये इसके ऊपर है। अगर मेरी बात आप ध्यान से सुनिएगा, एच यू एल अगर इस नंबर के ऊपर ही रहता है तो सितंबर मंथ, सितंबर मंथ होता है 30 तारीख तक का, 30 तारीख का तक का टारगेट है 2950, 3000 और 3050 तक भी आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये जो इसका ब्रेकआउट होगा ये वीकली टाइम फ्रेम पे भी होगा। ये देख लीजिए आप, ये देख लीजिए, ये एक ही बार यहाँ पहुंचा है सन 2022 में, तो लगभग दो साल बाद ये इसका ब्रेकआउट देगा और ये निकल जाता है अगर इसके ऊपर, जो मैं आपके साथ चर्चा कर रहा हूँ। तो भाई ये अगर कोई स्विंग में लेना चाहे, अगर कोई स्विंग में लेना चाहे, स्विंग में मतलब तीन महीने छः महीने तक अगर कोई लेके रख सके तो इसका टारगेट फिर 3200 से 3500 है।
बट फिलहाल चलिए हम नेक्स्ट दो दिन की बात करते हैं, तो 2820 को दिमाग में रखिएगा एंड इसने अच्छे कंसोलिडेशन को पूरा क्रॉस करते हुए ठीक ठाक ब्रेकआउट के ऊपर जाके आज 2840 पे जो है ट्रेड कर रहा है, ठीक है। अगले स्टॉक की तरफ चलते हैं दोस्तों, तो वो है रैमको सीमेंट। रैमको सीमेंट को आप देखेंगे तो जो ये नंबर है 842, आप अटेम्प्ट चेक करिए इसके कितने हैं, ठीक है, 1 2 3 4 5 6 and today is this 7। 7 बार ये 842 को जो है टच कर चुका है, ठीक है। तो अगर ये 842 को क्रॉस करके ट्रेड करने लग जाता है, मतलब 845, 846 आपको दिख जाता है, भाई ये फटने को तैयार है और इसका टारगेट है 880 से लेके 900 विद इन सितंबर मंथ, ठीक है, विद इन सितंबर मंथ। और रैमको सीमेंट पे भी आप जो है अपनी नज़र बना के रखिएगा, ठीक है दोस्तों। और तीसरे स्टॉक की चर्चा कर लेता हूं, ये है IEX, Indian energy exchange. ये फिलहाल पिछले 4-5 दिन से, कंटिन्यूस 4-5 दिन से 207 के ऊपर क्लोज नहीं कर पा रहा है, ठीक है। और हाई बनाता है 208 के आसपास, 208 वहां से रिजेक्शन ले लेता है। पर जो ये पैटर्न है 184 से जो इसकी ये रैली स्टार्ट हुई है पिछले 6-7 दिन में, ये इधर जाके कंसोलिडेट कर रहा है। ये पैटर्न अपने आप में बयान कर रहा है कि आगे आने वाले दिन में ये आपको 220, 225 का भाव स्क्रीन पर दिखा सकता है, ठीक है। तो मैं इसमें कोई वैसा ट्रेड नहीं बोलूँगा आपको कि नेक्स्ट कल के लिए ले लीजिए, परसों के लिए ले लीजिए। जो इधर पैटर्न डेवलप है आप उसको कैश में लेके चलिए, ठीक है। एसएल डाल लीजिए 200 के बिलो क्लोजिंग का, टारगेट आपका 215, 220, 225, 230, ये सितंबर मंथ में ही आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। और कोई एफएनओ में ट्रेड करता है अगर, तो भाई होशियारी में रहिएगा, ठीक है। या तो एक चीज़ करिए आप, अगर आप एफएनओ में ट्रेड, ट्रेड करते हैं तो ये जो पूरे पिछले 5-6 दिन है इसमें 210 को नहीं टापा है इसने। अगर ये इस नंबर को क्रॉस कर लेता है तो आप फ्यूचर एंड ऑप्शन को देख सकते हैं। अदरवाइज जो पैटर्न के हिसाब से फिलहाल इसमें कैश में ही ट्रेड किया जा सकता है, ठीक है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। ये तीन स्टॉक हैं, आप इनको देख सकते हैं। बाकी आईटीसी भी नज़र रखिएगा, उसने जो दिया था वो बेसिकली क्लोजिंग बेसिस पे अपना ब्रेकआउट नहीं दे पाया, 512 के ऊपर वो क्लोज नहीं कर पाया दोस्तों, 515 तक गया बट वो क्लोज नहीं कर पाया। ये स्टॉक्स हैं कुछ जो मुझे बढ़िया पैटर्न पे ठीक ठाक लगते हैं और जो अच्छा रनअप आपको कल परसों नरसों तरसों तीन चार दिन के लिए दे सकते हैं, ठीक है। चलिए वीडियो करता हूँ पोस्ट, अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.